मैं डॉक्टर के पास गई क्योंकि मैं मां नहीं बन पा रही थी। डॉक्टर ने मुझे अंदर बुलाया और मेरे पति राजेश को बाहर बैठने को कहा। जैसे ही मैं अंदर गई तो डॉक्टर रवि ने दरवाजे की कुंडी बंद कर दी और लाइट बंद कर दी। फिर रवि ने मुझे चेकअप के लिए बेड पर लिटा दिया और अपने दोनों हाथों से मेरा चेकअप शुरू किया। रवि ने चेकअप करते करते मेरी ओर गहरी नजरों से देखा और कुछ देर के लिए अजीब खामोशी छा गई। मैं असहज महसूस करने लगी, लेकिन वह अपनी जांच जारी रखे रहा। फिर उसने मुझसे कहा, तुम्हें थोड़ा समय लगेगा, लेकिन चिंता मत करो, मैं सब देख लूंगा। बाहर बैठे राजेश को इंतजार लंबा लगने लगा। उसने कई बार दरवाजे की तरफ देखा, लेकिन अंदर से कोई आवाज नहीं आ रही थी। अंदर रवि ने अंत में कहा, अब तुम जा सकती हो, बाकी सब रिपोर्ट्स में देख लेंगे। जैसे ही मैं बाहर निकली, राजेश ने मेरे चेहरे की ओर देखा और पूछा, सब ठीक है न? मैंने हल्की मुस्कान के साथ सिर हिलाया और कहा, डॉक्टर ने कहा है कि सब ठीक है, रिपोर्ट्स आ जाएंगी तब और पता चलेगा। रिपोर्ट्स का इंतजार करते हुए कुछ दिन बीत गए। डॉक्टर रवि ने कॉल किया और हमें क्लिनिक आने को कहा। हम दोनों थोड़े नर्वस थे, लेकिन उम्मीद भी थी कि सब ठीक होगा। जब हम पहुंचे तो रवि ने गंभीर स्वर में कहा, तुम्हारे कुछ टेस्ट में थोड़ी समस्या है, लेकिन इसे सही किया जा सकता है। रवि ने एक लंबी लिस्ट दी और कहा, इन दवाइयों से तुम्हारी समस्या हल हो सकती है। इसके अलावा मुझे तुमसे कुछ और प्राइवेट चेकअप्स भी करने हैं ताकि सही से सब समझ आ सके। राजेश ने थोड़ा संदेह भरी नजरों से रवि की बात सुनी, लेकिन वह मुझे देखकर शांत रहा। रवि ने कहा, घबराओ मत, सब कुछ ठीक हो जाएगा। जैसे ही डॉक्टर रवि ने प्राइवेट चेकअप्स की बात की, राजेश थोड़ा बेचैन हो गया। उसने मेरी ओर देखा और फिर रवि से पूछा, क्या ये जरूरी है? रवि ने शांत स्वर में कहा, हाँ, कुछ मामलों में गहराई से जांच करना जरूरी होता है ताकि हम सही निदान कर सकें। राजेश ने मुझसे धीरे से पूछा, तुम क्या सोचती हो? मैंने थोड़ी देर सोचा, फिर कहा, अगर इससे मदद मिलती है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगले कुछ दिनों में मैं नियमित रूप से डॉक्टर रवि के पास जाती रही। हर बार वह कुछ नए टेस्ट की बात करता और मैं उसकी बातों को मानती रही। राजेश की चिंता बढ़ती जा रही थी, लेकिन उसने मुझ पर भरोसा किया और कुछ नहीं कहा। एक दिन जब मैं फिर से क्लिनिक गई, रवि ने मुझे कहा, इस बार तुम अकेले ही आओ। यह सुनकर मैं थोड़ा घबराई, लेकिन फिर सोचा कि शायद यह किसी खास टेस्ट का हिस्सा हो। अंदर जाने पर रवि ने कहा, आज का चेकअप थोड़ा लंबा चलेगा, तुम तैयार हो? मैंने सिर हिला दिया, लेकिन अब मुझे रवि के इरादों पर संदेह होने लगा था। उसने फिर से दरवाजा बंद किया और जैसे ही उसने लाइट कम की, मेरी धड़कन तेज हो गई। जैसे ही लाइट कम हुई, मैंने रवि की तरफ देखा।
अब मुझे उसके इरादों पर पूरा शक हो चुका था। मेरे अंदर एक अजीब सा डर उठने लगा। ये क्या कर रहे हैं आप? मैंने घबराए हुए स्वर में पूछा। रवि ने धीरे धीरे मेरी ओर कदम बढ़ाए और कहा, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये सब प्रक्रिया का हिस्सा है। मगर इस बार उसकी आवाज में एक अजीब सी ठंडक थी जो मुझे असहज कर रही थी। मुझे समझ आ गया कि अब यहाँ से मुझे खुद को बचाना है। मैंने तुरंत बेड से उठने की कोशिश की, लेकिन रवि ने मेरा हाथ पकड़ लिया। तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, उसने धीरे से कहा, लेकिन उसकी पकड़ में जबरदस्ती थी। मैंने साहस जुटाया और पूरी ताकत से उसका हाथ झटक कर खुद को आजाद किया। आपका असली चेहरा अब सामने आ चुका है, मैंने गुस्से में कहा। मैं तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी और जैसे ही दरवाजा खोला, बाहर राजेश खड़ा था। उसने मेरे चेहरे पर डर और गुस्सा देख लिया था। क्या हुआ? उसने तुरंत पूछा। मैंने बिना एक शब्द कहे उसका हाथ पकड़ा और हम दोनों तेजी से क्लिनिक से बाहर निकल गए। बाहर आकर मैंने सब कुछ राजेश को बता दिया। उसने मुझे गले लगाते हुए कहा, अब हम इस आदमी को उसके किए की सजा दिलवाएंगे। राजेश ने तुरंत पुलिस में शिकायत दर्ज कराई और कुछ ही दिनों में डॉक्टर रवि को गिरफ्तार कर लिया गया। हमारे सामने सच्चाई खुलकर आई कि रवि ने पहले भी कई महिलाओं के साथ ऐसा करने की कोशिश की थी, लेकिन कोई भी सामने नहीं आई थी। इस घटना के बाद मैंने और राजेश ने फैसला किया कि हम किसी और अच्छे डॉक्टर से सलाह लेंगे और आगे की कोशिश करेंगे। लेकिन इस बार हम सावधान थे और एक दूसरे का साथ हमेशा बनाए रखा। डॉक्टर रवि की गिरफ्तारी के बाद मुझे और राजेश को थोड़ी राहत मिली, लेकिन उस घटना की यादें हमें परेशान करती रहीं। हमने तय किया कि अब हमें अपने स्वास्थ्य के लिए सही और भरोसेमंद डॉक्टर की जरूरत है, जो न केवल पेशेवर हो बल्कि इंसानियत भी समझे। कुछ दिन बाद राजेश ने अपने एक पुराने दोस्त से बात की जो एक नामी अस्पताल में काम करता था। उसके सुझाव पर हम डॉक्टर सविता से मिलने पहुंचे। सविता बेहद सच्ची और ईमानदार महिला थी, जिनके पास कई सालों का अनुभव था। उन्होंने हमारी पूरी कहानी ध्यान से सुनी और हमें पूरी तरह से विश्वास दिलाया कि वे हमारी मदद करेंगी। आप दोनों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, डॉक्टर सविता ने मुस्कुराते हुए कहा। आपका मामला उतना जटिल नहीं है जितना पहले बताया गया था। सही उपचार और सकारात्मक सोच के साथ सब ठीक हो सकता है। डॉक्टर सविता के मार्गदर्शन में मेरी दवाइयां और नियमित चेकअप शुरू हुए। हर बार जब हम उनके पास जाते, उनका व्यवहार बेहद विनम्र और पेशेवर होता, जिससे हम दोनों को बेहद सुकून मिलता। धीरे धीरे हमारी उम्मीदें बढ़ने लगी।
कुछ महीने बाद एक सुबह मैंने खुद को थोड़ा अजीब महसूस किया। राजेश ने कहा, चलो सविता से मिलते हैं, शायद कोई खुशखबरी हो। जब हम डॉक्टर सविता के पास पहुंचे और जांच हुई तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, मुबारक हो, तुम प्रेग्नेंट हो। यह सुनकर मेरी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। राजेश ने मुझे गले लगा लिया और उस पल हमें एहसास हुआ कि हमारे धैर्य और विश्वास ने आखिरकार रंग लाया है। प्रेगनेंसी की खबर से हमारी जिंदगी में नई रोशनी आ गई थी। राजेश और मैं दोनों ही इस नए सफर के लिए बेहद उत्साहित थे। अब हमारी हर बातचीत बच्चे के आने और उसके भविष्य की योजनाओं पर होने लगी। राजेश ने तो घर में बच्चे के लिए एक छोटा सा कमरा भी तैयार करना शुरू कर दिया था। समय धीरे धीरे बीतने लगा। डॉक्टर सविता के नियमित चेकअप और मार्गदर्शन में मेरी प्रेगनेंसी अच्छे से आगे बढ़ रही थी। हर अल्ट्रासाउंड के दौरान जब हम स्क्रीन पर बच्चे की झलक देखते तो हमारे दिलों में एक नई ऊर्जा भर जाती थी। एक दिन जब मैं घर में आराम कर रही थी, अचानक मुझे हल्का दर्द महसूस हुआ। मैं थोड़ी घबराई, लेकिन राजेश ने मुझे तुरंत सविता के पास ले जाने का फैसला किया। डॉक्टर सविता ने जांच की और कहा, सब ठीक है, लेकिन तुम्हें अब और भी ज्यादा आराम की जरूरत है। ज्यादा तनाव मत लो और खुश रहो। राजेश ने मुझे घर वापस लाकर आराम से बिस्तर पर लिटा दिया और मेरे खाने पीने का खास ध्यान रखने लगा। वह मुझसे ज्यादा बच्चे के आने की तैयारियों में जुटा हुआ था। दिन गुजरते रहे और आखिरकार वह खास दिन आ गया। अस्पताल में राजेश मेरी हर पल साथ था, मेरा हाथ पकड़े हुए। कुछ घंटों के बाद डॉक्टर सविता ने हमें खुशखबरी दी। हम एक प्यारी सी बेटी के माता पिता बन चुके थे। राजेश की आंखों में आंसू थे, लेकिन वह खुशी के आंसू थे। उसने मुझे और हमारी बेटी को बड़े प्यार से देखा और कहा, ये हमारी जिंदगी का सबसे खूबसूरत पल है। हम दोनों ने उस नन्ही सी जान को अपनी बाहों में लिया और उस पल में सारी परेशानियां और संघर्ष जैसे मिट से गए थे। हमने अपनी बेटी का नाम अन्विता रखा, जिसका मतलब था वह जो सफलता लाए। और वाकई वह हमारे जीवन में सबसे बड़ी सफलता और खुशी लेकर आई थी। अन्विता के आने के बाद हमारी दुनिया पूरी तरह बदल गई थी। उसकी मुस्कान और मासूमियत ने हमारे जीवन में एक नई ताजगी भर दी थी। राजेश तो जैसे उसका सबसे बड़ा दोस्त बन गया था। वह हर सुबह अन्विता को गोद में उठाता और कहता, तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत हो, मेरी नन्ही राजकुमारी।
जैसे जैसे अन्विता बड़ी होने लगी, उसके छोटे छोटे कारनामे हमारे जीवन को और भी रंगीन बनाने लगे। उसकी पहली मुस्कान, पहला कदम और पहली बार माँ और पापा कहना हर पल हमारे लिए किसी जादू से कम नहीं था। राजेश ने अपना ज्यादातर समय हमारे साथ बिताना शुरू कर दिया था। वह ऑफिस के काम से जितना जल्दी हो सकता घर आ जाता और अन्विता के साथ खेलता, उसे कहानियां सुनाता। वह हमारी बेटी को यह सिखाना चाहता था कि जीवन में संघर्ष और मेहनत का क्या महत्व है, लेकिन साथ ही वह यह भी चाहता था कि अन्विता हमेशा खुश और सुरक्षित महसूस करे। मैंने भी अपना सारा ध्यान अन्विता की देखभाल और परवरिश में लगा दिया था। मैंने नौकरी से ब्रेक लिया ताकि मैं अपनी बेटी के साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिता सकूं। हमने अपने अनुभवों से बहुत कुछ सीखा था और अब हम उसे एक ऐसे माहौल में बड़ा करना चाहते थे जहां वह हमेशा आत्मविश्वास और प्यार महसूस करे। कुछ सालों बाद अन्विता स्कूल जाने लगी। उसकी चंचलता और जिज्ञासा ने उसे स्कूल में सबका चहेता बना दिया। हर दिन जब वह स्कूल से घर आती तो अपनी दिन भर की कहानियां सुनाती। उसकी मासूम बातें हमें हर बार हंसने पर मजबूर कर देती। एक दिन जब हम तीनों पार्क में बैठे थे, राजेश ने मेरी ओर देखा और कहा, क्या तुम सोच सकती हो हम कहाँ से कहाँ आ गए हैं? हमने कितनी कठिनाइयों का सामना किया और अब देखो हमारे पास कितना कुछ है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, शायद यही जीवन की खूबसूरती है। कभी कभी संघर्ष ही हमें हमारी असली खुशी की ओर ले जाता है। हमने उस पल को गहराई से महसूस किया, हमारा परिवार, हमारा प्यार और हमारे जीवन की यात्रा जो उतार चढ़ाव से भरी थी, लेकिन आखिरकार हमें वहां ले आई जहां हमें होना था।